हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको होममेड chicken tikka butter masala बनाने का एकदम इजी और परफेक्ट तरीका बताने वाला हूँ। इस तरह से आप Chicken Tikka Butter Masala बनाना सीखना चाहते हो ना तो वीडियो को आपने बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखना है। उसके बाद आप भी इस तरीके का Chicken Tikka Butter Masala बना पाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से रेसिपी को शुरू करते हैं। Chicken Tikka Butter Masala बनाने के लिए सबसे पहले हमें चिकन टिक्का चाहिए होगा। तो देख सकते हैं अब यहाँ पे मैंने आधा के जी बोनलेस चिकन लिया, दो तीन पानी से धो लिया, उसके बाद इसको मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले नमक डालना है, एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया, एक छोटा चम्मच रेड मिर्ची का पाउडर ऐड करेंगे। उसके साथ ही आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर भी ऐड करेंगे। उसके साथ ही एक नींबू का रस भी ऐड करेंगे। अगर आपके पास नींबू ना हो, आपने क्या करना है, सौ ग्राम दही लेना है, वो डाल देना है फेंट के। नींबू डाल दिया, चिकन टिक्के को मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद इसको मैरिनेट करके रखना है। मैरिनेट करके कितनी देर रखना है, कम से कम बीस मिनट तक इसी मैरिनेशन में इसको रखना है। चिकन टिक्का मैरिनेट कर दिया, बीस मिनट का रेस्ट देते हैं, तब तक ग्रेवी की तैयारी करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया। सबसे पहले रिफाइंड तेल ऐड करेंगे। तेल को हल्का सा गर्म होने देना है, थोड़ा सा साबुत जीरा ऐड करेंगे। उसके साथ ही दो मिर्ची भी ऐड करनी है लाल वाली, सूखी मिर्ची भी डाल दी। उसके बाद दो तेज पत्ते ऐड करेंगे, तीन हरी इलायची ऐड करनी है, एक टुकड़ा दालचीनी भी ऐड करेंगे। उसके साथ ही थोड़ा सा अदरक ऐड करेंगे। तो अदरक को थोड़ा मोटा मोटा ही काटना है इस तरह से, वो भी ऐड कर देना है। दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ लेनी है, वो भी डाल देनी है। ज़रूरी नहीं है छील के डालना है, ऐसे भी आप इसको डाल सकते हैं धो के। चार हरी मिर्ची लेनी है, वन बाई टू कर लेनी है बीच में से, वो भी ऐड कर देनी है। हरी मिर्ची डाल दी, उसके बाद थोड़े से काजू ऐड करेंगे। काजू नहीं है आप इसकी जगह मगज का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास मगज भी नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो। उसके बाद चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, जिनको मैंने वन बाई फोर किया है, वो भी ऐड करेंगे। उसके बाद चार ही मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, टमाटरों को मैंने रफली काटा है, वो भी ऐड कर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा रेड मिर्ची का पाउडर ऐड करेंगे। Chicken Tikka Butter Masala की ग्रेवी बनाने के लिए बस हमने इतना कुछ ही डालना है, बाकी रह गए नमक मसाले वगैरह, वो हम जब इसको पीस लेंगे मिक्सर जार में, उसके बाद ग्रेवी में ऐड करेंगे। उसके बाद इस कढ़ाई को हमने ऊपर से कवर करके रख देना है। कवर करके क्यों रखना है, क्योंकि टमाटर प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे। और कवर करके कितनी देर रखना है, सिर्फ दो से तीन मिनट इसको कवर करके रखना है। कढ़ाई को ऊपर से कवर करके रखा था, लगभग तीन मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हो आप प्याज टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं। उसके बाद थोड़ा थोड़ा हमने इनको मैश कर लेना है इस तरह से। मैश कर लिए, उसके बाद पानी ऐड कर देंगे। पानी डाल दिया, उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करेंगे और ग्रेवी को आराम से बॉयल आने देना है। तो देख सकते हो आप ग्रेवी को बॉयल आ गया। उसके बाद इसको ठंडा करेंगे, फिर मिक्सर जार में इसको पीस लेना है। बिल्कुल फाइन पेस्ट बनानी है इसकी। यहाँ पे मैंने एक तवा लिया, सबसे पहले इसको थोड़ा थोड़ा घी लगाएंगे। तवे को घी लगा दिया, उसके बाद जो चिकन टिक्का मैरिनेट करके रखा था उसको हमने शैलो फ्राई करना है। तो एक एक करके पीसीस डाल देने हैं सारे के सारे तवे के ऊपर। चिकन टिक्के को तवे के ऊपर डाल दिया, उसके बाद इसको ऊपर से कवर कर देना है। कवर करके चिकन टिक्के को पकाएंगे। कवर करके तीन मिनट तक इसको पकाएंगे, फिर दूसरी साइड पलटी करेंगे, फिर तीन मिनट तक इसको पकाएंगे। चिकन टिक्के को कवर करके पका रहा था एक साइड से, लगभग तीन मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं।
अब चिकन टिक्के को हमने दूसरी साइड पलटी कर देना है और दूसरी साइड से भी इसको तीन मिनट तक पकाएँगे। तो आपने भी इस तरीके से चिकन टिक्के को दोनों साइड से कवर करके तीन तीन मिनट पका लेना है। तो देख सकते हो आप दूसरी साइड से पलटी कर दिया, उसके बाद फिर से कवर करके रख देते हैं तीन मिनट के लिए। चिकन टिक्के को दूसरी साइड से कवर करके पका रहा था, लगभग तीन मिनट हो गए। टोटली चिकन टिक्के को पकाते हुए छः मिनट हो गए। तो चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हो आप चिकन टिक्का अच्छी तरह से पक चुका है। उसके बाद गैस की फ्लेम बंद करेंगे और चिकन टिक्के को हमने साइड में रख देना है। ग्रेवी को मैंने मिक्सर जार में पीस लिया, बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाई है। तो आपने भी इस तरीके से ग्रेवी को ठंडा करना है, उसके बाद इसको मिक्सर जार में पीस लेना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट बनानी है। देख सकते हैं इस तरह से बिल्कुल पीस लेनी है ग्रेवी। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया, सबसे पहले इसमें ग्रेवी ऐड करेंगे जो पीस के रखी थी। ग्रेवी डाल दी, सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, एक चम्मच शुगर भी ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर भी ऐड करेंगे। धनिया पाउडर डाल दिया, एक चम्मच चिकन मसाला पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर भी ऐड करेंगे। मसाले डाल दिए, उसके बाद चार क्यूब्स बटर के ऐड करेंगे छोटे छोटे। थोड़ी सी टमाटो सॉस भी ऐड करेंगे, ऑप्शनल है, डालना चाहते तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो आप। उसके बाद इस ग्रेवी में चिकन टिक्का भी डाल देंगे जो पहले शैलो फ्राई करके रखा। हम जो होटल और रेस्टोरेंट में Chicken Tikka Butter Masala बनाते हैं ना, वो हम तंदूरी करके डालते हैं, बट मैं आपको घर वाली रेसिपी बता रहा हूँ। उसके बाद गैस की फ्लेम हाई करनी है और ग्रेवी को आराम से बॉयल आने देना है। थोड़ी सी कस्तूरी मेथी भी डाल देते हैं। तो देख सकते हो आप ग्रेवी को बॉयल आ गया है। उसके बाद हमने ग्रेवी को थिक कर लेना है। जो Chicken Tikka Butter Masala होता है ना, उसकी ग्रेवी थिक ही रहती है, तो हमने इसको थिक होने देना आराम से। गैस की फ्लेम हमने मीडियम टू लो रखनी है और चिकन टिक्के को ग्रेवी में थोड़ी देर के लिए पका लेना है। तो देख सकते हैं आप चिकन टिक्का पक चुका है, ग्रेवी भी अच्छी तरह से थिक हो गई है। तो लास्ट में हमने इसमें अमूल क्रीम ऐड करनी है। तो लगभग यहाँ पे मैं तीन चम्मच अमूल क्रीम के ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद क्रीम को भी Chicken Tikka Butter Masala के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास अमूल क्रीम ना हो, आपने क्या करना है, दूध की मलाई लेनी है, उसको फेंट के डाल देना है Chicken Tikka Butter Masala में। और लास्ट में हमने इसमें थोड़ी सी रोस्टेड की हुई कस्तूरी मेथी भी ऐड करनी है। काफ़ी अच्छा टेस्ट निकल के आता है चिकन टिक्के बटर मसाले में।
तो देख सकते हो आप Chicken Tikka Butter Masala बन के तैयार हो चुका है और लास्ट में हमने इसके ऊपर थोड़ी सी अमूल क्रीम डाल देनी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा चैनल को सब्सक्राइब कर देना, like share comment. Okay friends, thank you.